हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 6 July 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे, एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने एक प्रपोजल रखा है कि एनवायरमेंटल रिलेटेड जितने भी केसेज है जिनमें पनिटिव स्टेप्स लिए जाते हैं उनको सॉफ्ट कर दिया जाए। ये पूरा इशू है क्या, इसके बारे में बात करेंगे। मिनिस्ट्री ने एक तरीके से सजेशन मांगी है कि भाई जितने भी एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट जिसमें मेजर इंजरी को अलावा जो भी एक तरीके से केस हो उनमें डीक्रिमिनलाइज कर दिया जाए, यानी छोटी मोटी चीज़ों के लिए आपको क्रिमिनल कैटेगरी के अंदर नहीं बल्कि उसमें आपसे केवल मॉनेटरी एक तरीके से पेनल्टी हो, न कि एक तरीके से कोई उसमें इम्प्रिजनमेंट हो, इस तरह की चीज़ें हो। तो यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने प्रपोज किया है कि हम लोग एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके कुछ क्लोजेज को रिप्लेस करने के बारे में सोच रहे हैं। और इसमें अंदर बेसिकली ये प्लानिंग है कि जो सज़ा होती है, जेल की जो टर्म होती है, उसको समाप्त करके केवल मॉनेटरी आपको अमाउंट जो पे करनी पड़ेगी अगर आप कोई एक तरीके से वॉयलेशन करते हैं एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट का। लेकिन इसमें यह भी बताया गया कि मान लेते हैं कि भाई कोई सीरियस केस है या फिर जिसमें लॉस ऑफ लाइफ हो जाता है या किसी व्यक्ति की डेथ हो जाती है या कैजुअलिटीज़ हो जाती है, उस केस में आप जो है आईपीसी के जो प्रोविजंस है उसके अंडर, इंडियन पिनल कोड 1860 के जो प्रोविजन है उसके अंडर आपको सज़ा दी जाएगी। ये इसके अंदर कुछ चीज़ें जो है मेंशन करी गई। इनके अलावा यहाँ पर डिफरेंस वेरी करेगा कि पेनल्टी जो अलग अलग हो सकती है, फाइव लाख से लेकर फाइव करोड़ तक, डिपेंड ऑन किस तरह का क्राइम है। ये सेम चीज़ें एयर एक्ट या फिर एक तरीके से दूसरे जितने भी एक्ट हैं जिसमें वाटर एक्ट है उन सबको लेकर इंडिकेट करती है। देखो, इंडिया के अंदर एनवायरनमेंट को लेकर, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन को लेकर वेरियस एक्ट बनाए गए हैं। आप लोगों को के लिए क्वेश्चन है, जब हम बात करते हैं एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट तो ये कौन से ईयर इंप्लीमेंट हुआ था, कौन से ईयर पास हुआ था। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत पॉपुलर है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये कौन सी ईयर, इन दोनों के बारे में आपको सीक्वेंस में बताना है कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट देश के अंदर कब लागू हुआ था और एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट कब लागू हुआ था। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके ठीक नीचे एक छोटी सी न्यूज़ है, आ, ये बेसिकली यूनाइटेड किंगडम के बारे में है। रिसेंटली हमने पढ़ा था, कल हमने सवाल भी पूछा था कि इंग्लैंड, ग्रेट ब्रिटेन और यूके के बीच में डिफरेंस क्या है, उसके बारे में बहुत सारे साथियों ने कमेंट किया। बिल्कुल सही आंसर था, इंग्लैंड एक सिंपल कंट्री है। अगर आप इंग्लैंड में वेल्स और स्कॉटलैंड को ऐड कर देंगे ग्रेट ब्रिटेन बनेगा, और अगर आप उसमें नॉर्थर्न आयरलैंड को भी ऐड कर देंगे तो बन जाएगा यूनाइटेड किंगडम, यानी चार कंट्रीज़ के ग्रुप को बोला जाएगा यूनाइटेड किंगडम। और मोस्टली कंट्री में जिनके साथ भी यूनाइटेड लगा होगा ये ग्रुप ऑफ कंट्री या ग्रुप ऑफ स्टेट्स को इंडिकेट करता है। For example United States of America, United Kingdom और most importantly United Arab Emirates. Emirates is equal to like states, इसमें सेवन अमीरात्स हैं। कई बार कुछ क्वेश्चन में पूछा गया, अभी मैं देख रहा था एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन में यूनाइटेड अरब अमीरात में कितने अमीरात्स हैं, कितने स्टेट्स हैं, इसके बारे में सवाल हुआ था, तो सेवन अमीरात्स आएंगे। इनके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि यूके के जो प्राइम मिनिस्टर है उनके लिए एक ब्लो है क्योंकि कुछ मिनिस्टर उनके रेजिग्नेशन दे दी। हालांकि हमारे लिए UPSC सिविल सर्विस या दूसरे एग्जामिनेशन के लिए डायरेक्ट कोई क्वेश्चन नहीं है, ये एक इंटरनल पॉलिटिक्स का इशू है। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर एट पर, जिसमें दो इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस किया गया है। पहला है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, जो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, और इसका इंडिया की मार्केट पर क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, क्या रशिया और यूक्रेन के बीच में जो युद्ध चल रहा है उसका कोई रिलेशन है, और इंडियन करेंसी की वैल्यू लगातार जो यूएस डॉलर के कंपेयर में कम हो रही है, इनका क्या रिलेशन, इन इन सब चीज़ों को ऑब्जर्व करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके ठीक नीचे चाइना की रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव के बारे में डिस्कशन किया गया है, आ, उसका साउथ एशिया के अंदर कहाँ कहाँ पर इन्वेस्टमेंट है और क्या वो एक इंडिकेशन करता है उसके बारे में ऑब्जर्व करेंगे। दोनों टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से हम लोग स्टार्ट करेंगे। आ, स्टोरी अब तक क्या है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर, पोर्टफोलियो क्या है, इन्वेस्टर क्या है, फॉरेन क्या है, या एफपीआई क्या बोलते हैं, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर भी बोल सकते हैं, राइट। जून 2022 में दो हज़ार मार्च 2020 के बाद सबसे बड़ी एक तरीके से सेल देखने को मिली, पचास हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट जो इंडिया से विड्रॉ कर लिया गया। और इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं मई महीने में, फिर सेम मई में फोर्टी फोर थाउजेंड था, जून के अंदर ये पचास हज़ार, यानी दो महीने के अंदर ही नाइन्टी फोर थाउजेंड करोड़ रुपए का जो देश के अंदर इन्वेस्टमेंट था वो विड्रॉल कर लिया गया। अब ये विड्रॉल क्यों होता है, है ना, तो इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। इकोनॉमी का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कि ये ऐसा अगर हम एसेट सेल की बात करते हैं तो कई सारे इंडिकेशन जो इंडिकेट करते हैं ये सेल क्यों करते हैं, या फिर फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर ने जो भारत के अंदर इन्वेस्टमेंट किया है वो भारत से विड्रॉ क्यों कर रहे हैं, इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या है। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर वो होते हैं जो दूसरी कंट्री में, यानी जहाँ पर उनका हेडक्वार्टर होता है उसके अलावा जिस कंट्री में वो इन्वेस्टमेंट करते हैं, ये सारे एक तरीके से फंड्स में बेसिकली इन्वेस्टमेंट करते हैं। फॉर एग्जांपल इक्विटी में हो सकता है, बॉन्ड्स में हो सकता है, म्यूचुअल फंड्स में हो सकता है। यानी ये किसी कंपनी को कंट्रोल नहीं करते हैं। जैसे अगर मान लेते हैं अमेरिका का इन्वेस्टर इंडिया में इन्वेस्ट करता है तो ये केवल म्यूचुअल फंड में, बॉन्ड्स में और इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करते हैं। ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि इनको जब भी ये लगता है कि भाई हमें यहाँ से बाहर निकलना है तो वो अपने हिसाब से वहाँ से बाहर निकल जाते हैं, यानी इनका इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल माना जाता है। इसीलिए फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट और फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट में यही मेजर डिफरेंस है कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा स्टेबल आपको नज़र आएगा, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट जो है वो स्टेबल थोड़ा सा नहीं होता, वो डिपेंड करता है कंट्री में आ, के हिसाब से, दूसरी कंट्री में उनको कितना बेनिफिट हो सकता है उसके हिसाब से वो डिसीजन लेते हैं। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट क्यों अपने आप यहाँ से बाहर निकल रहे हैं उसके बारे में एक डेटा इंडिकेट किया गया है नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड के द्वारा कि 2002 के अंदर भारत के अंदर तीन हज़ार छः सौ बयासी करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट हुआ था। ये 2010 में बढ़कर one point seven lakh seven lakh crore हो गया। 2008 में जब ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था तो बहुत बड़ी संख्या में जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है इन्होंने अपने एक तरीके से इन्वेस्टमेंट को बाहर निकाला अपनी कंट्री से। 2020 में हुआ क्या, जैसे ही देश के अंदर लॉकडाउन अनाउंसमेंट हुआ, एक लाख अठारह हज़ार करोड़ रुपए का जो इन्वेस्टमेंट था केवल एक महीने में विड्रॉ हो गया था। और इसकी वजह से हम देखते हैं कि मार्च के अंदर जो स्टॉक मार्केट है या सेंसेक्स है उसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली। अब ये जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर है ये मेन चीज़ देखते हैं कि दूसरी कंट्री में ये अगर कंपेयर करते हैं कि पहली बात तो इंटरेस्ट रेट कितना मिलता है उस पर्टिकुलर कंट्री में, उसकी करेंसी की जो वैल्यू है एज़ कंपेयर टू डॉलर वो घट रही है बढ़ रही है, ये इंपॉर्टेंट है। और third major economy for example US में जो इन्वेस्टर है उनको कितना बेनिफिट मिल रहा है, ये सारे फैक्टर के बेसिस पर डिसीज़न लेते हैं। और इसका इम्पैक्ट हम देखते हैं कि बड़ी संख्या में जो फॉरेन एक तरीके से पोर्टफोलियो इन्वेस्टर है वो विड्रॉ कर रहे हैं और इंडियन करेंसी की value as compare to dollar 79 point something dollar हो चुकी है, यानी 79 प्लस हो चुकी है। इनके अलावा एग्जांपल दिया गया कि जून 2022 में 50,000 करोड़, इससे पहले 44,000 करोड़, 1993 में अगर आप देखेंगे स्टार्ट हुई भारत में कोविड नाइन्टीन की फर्स्ट, सेकंड और थर्ड वेव्स आई, यानी इन्होंने कहीं ना कहीं इंडियन इकोनॉमी की रिकवरी को डिस्टर्ब किया है। और इनके अलावा जो नए चैलेंज है यूक्रेन और रशिया के बीच में कन्फ्लिक्ट हो, इनके अलावा सनफ्लावर, वीट, इस तरह की जो कमोडिटीज़ है उसके प्राइस इंक्रीज हुए, ग्लोबल प्राइस चाहे वो ऑयल के हो, इन सब के प्राइस इंक्रीज हुए। और देश के अंदर अभी भी इन्फ्लेशन जो है वो अपर लेवल पर है। फॉर एग्जांपल अगर आप कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को देखेंगे अप्रोक्सीमेटली 7.8% है, जो RBI का टारगेट है कि भाई 4 से 6% के बीच में होनी चाहिए, उससे कहीं ज़्यादा आपको नज़र आएगी। इनके अलावा वेरियस इंडिकेटर ये, ये, ये शो करते हैं, for example purchasing manager index हो या फिर दूसरे इंडिकेशन हो जो इंडिकेट करते हैं कि देश के अंदर इकोनॉमिकली अभी भी बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ है। इनके अलावा अगर हम बात करते हैं फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट के पर्सपेक्टिव से, जून 15 में फेडरल रिजर्व ने जो यानी यूएस का जो सेंट्रल bank उन्होंने अनाउंसमेंट किया कि हम लोग इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए इंटरेस्ट रेट को बढ़ा रहे हैं। इससे दो नुकसान हुए। पहला, इंडियन करेंसी की वैल्यू और ज़्यादा वीक हो गई है। दूसरा, जो इन्वेस्टर थे, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर थे, वो इंडिया से डेफिनेटली विड्रॉ कर रहे हैं। ऐसा नहीं केवल इंडिया से, जितनी भी एमर्जिंग मार्केट है, ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका, इनसे अपने आप को विड्रॉ कर रहे हैं। और इसका इम्पैक्ट क्या होता है, डेफिनेट सी बात है, जब किसी कंट्री में इन्वेस्टमेंट जो होता है वो कहीं ना कहीं आ, कम होता है तो उसका इम्पैक्ट पड़ता है। और देखो आप, जैसे डॉलर सेवेंटी थ्री था, एक dollar is equal to seventy three Indian rupee, तब अलग सिचुएशन थी, आज सेवेंटी नाइन हो चुका है, अलग है। और इसका एक बड़ा इम्पैक्ट ये होता है कि क्योंकि भारत अपनी ऑयल की रिक्वायरमेंट के लिए 85% हम इंपोर्ट करते हैं, इससे क्या होगा, ट्रेड डेफिसिट बढ़ जाएगा, है ना। दूसरा, अगर हम देखेंगे इंडिया का इंपोर्ट बिल बढ़ेगा कि हमें तेल तो ख़रीदना ही ख़रीदना पड़ेगा, हमारे पास ऑप्शन नहीं है। इसके अलावा फूड एंड एनर्जी क्राइसिस जो रशिया यूक्रेन की वॉर के बाद हम देख रहे हैं, उसका आने वाले टाइम में इंडिया के लिए और ज़्यादा नुकसान होगा। करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ेगा, ट्रेड डेफिसिट बढ़ेगा और ओवरऑल एक फिस्कल डेफिसिट देश के अंदर बढ़ने वाला है, यानी राजकोषीय घाटा बढ़ेगा। सब्सिडी बिल जो है वो भी इंक्रीज हो सकता है, क्योंकि करेंसी की वैल्यू कम होने से बहुत सारी चीज़ों पर, फॉर एग्जांपल हम लोग फर्टिलाइज़र स्पेशली डीएपी पर जो सब्सिडी देते हैं, ये और ज़्यादा इंक्रीज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि फर्टिलाइज़र हमारे लिए कॉस्टली हो जाएगा। तो आने वाले टाइम में गवर्नमेंट के सामने बहुत अच्छी सिचुएशन है नहीं, और ये टफ चैलेंज मैं कहूँगा इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से। 2022 के प्री में एक सवाल पूछा था, मैं इसको एंड में डिस्कस करूंगा, इकोनॉमी के जब पेज हम डिस्कस करेंगे। आप लोग इसको क्वेश्चन नंबर थ्री को देखिए तब तक, और आपको लगता है आंसर क्या होना चाहिए वो ज़रूर आप नीचे कमेंट करिए। अदरवाइज एंड में मैं इसको डिटेल से एक्सप्लेन करूंगा कि आप इसको यहाँ से आराम से पढ़ सकते हैं। ये स्टेटमेंट इसकी है, कौन सी सही है वो आप नीचे कमेंट करिए। आप हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो आप हिंदी में भी यहाँ से पढ़ सकते हैं, और यहाँ से पॉज करके यहाँ से स्टेटमेंट सही कौन सी वो आप नीचे कमेंट करिए। सेकंड टॉपिक है टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट के अंदर the status of China's belt and road initiative in South Asia. ये इतना ज़्यादा न्यूज़ में क्यों आ गया है, इसके बारे में बात करेंगे। रिसेंट में आपको पता होगा जी सेवन ग्रुप यानी group of seven developed country या इंडस्ट्रियलाइज कंट्री, इनकी मीटिंग हुई जर्मनी के अंदर, जहां पर इंडिया मेंबर नहीं है, लेकिन इंडिया के prime minister as a special invitee इस समिट के अंदर उन्होंने पार्टिसिपेशन किया। जी सेवन ग्रुप ने अनाउंसमेंट किया कि हम लोग सिक्स हंड्रेड बिलियन डॉलर का प्लान जो है वो इंडिकेट करेंगे, और इस प्लान को बोला गया partnership for global infrastructure and intelligence. ये जो वर्ड यूज़ किए गए हैं, इस तरह के वर्ड्स डायरेक्ट पिक किए जाते हैं, तो याद रखिए इन इन चीज़ों को। इसके अंदर ये बताया गया कि हम लोग चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, जिसकी वैल्यू अप्रोक्सीमेटली वन ट्रिलियन डॉलर है, उसको काउंटर करेंगे। और इस पूरे सिनेरियो को लेकर देखते हुए साउथ एशिया के अंदर जो चाइना की इन्वेस्टमेंट है उसको ऑब्जर्व किया गया है। दोनों में डिफरेंस क्या है, देखो जो यूएस का या फिर जो जी सेवन ग्रुप का प्लान है ये मोस्टली प्राइवेट फंडेड है, लेकिन चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है वहाँ पर ये गवर्नमेंट के द्वारा बैक किया जाता है। तो इन चीज़ों में डिफरेंस और ये अमाउंट अगर आप देखें चाइना की बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की लगभग डबल आपको देखने को मिलेगी। ये जो चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है ये बेसिकली आया कहाँ से, 2013 में चाइना के प्रेसिडेंट गए थे कजाकिस्तान और इंडोनेशिया में। उनका, उनके मन में एक विचार आया कि भाई ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जो सिल्क रोड इकोनॉमिक बेल्ट है, एंशिएंट टाइम में मैरीटाइम सिल्क रोड बोलते थे, जिसमें एशिया और को कनेक्ट किया जाता चाइना के थ्रू। तो एशिया कनेक्टिविटी को लेकर उन्होंने कहा कि चलो फिर चाइना इसको लेकर लीड करेगा बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के पर्सपेक्टिव से। इसको लेकर उन्होंने अनाउंसमेंट किया कि हम लोग वन ट्रिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करेंगे 2025 तक। अब तक 60 कंट्री इसमें एग्री हो चुकी या ज्वाइन कर चुकी चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, जिसमें एशिया, अफ्रीका, यूरोप और लेटिन अमेरिका। मैं आपको रोकूंगा क्योंकि इंडिया इसमें मेंबर नहीं है। इंडिया विरोध करता है इस प्रोजेक्ट का। रीज़न मैं आपको बताता हूँ, स्ट्रेटजिकली विरोध नहीं है, प्रैक्टिकल विरोध है, क्योंकि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो इस प्रोजेक्ट का हिस्सा है ये बेसिकली जाता है पीओके से, पीओके से यानी पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर से। और जब कोई रीजन इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच में डिस्प्यूट वहाँ पर थर्ड कंट्री इन्वेस्टमेंट करती है तो डेफिनेटली इंडिया उस चीज़ को कभी भी एक्सेप्ट नहीं कर सकता। इसके अलावा चाइना पर बहुत सारे एलिगेशन भी है। इन्होंने कहा कि हम लोग कमर्शियल इंटरेस्ट रेट पर पैसा देंगे, लेकिन चाइना पर एलिगेशन है कि भाई ये तो डेट ट्रैप कर रही है, यानी बहुत सारी कंट्री को कर्ज के भार में डुबो रही है। और डेफिनेटली ये एलिगेशन जो है वो ऐसे नहीं है, इसके एग्जाम्पल्स भी बताए गए हैं। For example middle income countries के पास अगर हम बात करेंगे तो उनके पास कोई ख़ास ऑप्शन नहीं है। कोई भी अगर उनको लोन नहीं देगा तो चाइना से लोन लेते हैं। तो एक बोल सकते हैं कि चाइना एक ऐसी कंट्री बन चुका है जिसका आप भले ही विरोध करिए, लेकिन आपके पास लास्ट अल्टरनेट के रूप में चाइना ही नज़र आएगा। इनके अलावा ये बताया गया कि 125 बिलियन डॉलर 2015 में था, यानी पहले बहुत तेज़ी से इन्वेस्टमेंट कर रहे थे, अभी 2021 में इनका इन्वेस्टमेंट भी धीरे धीरे स्लो डाउन हो रहा है, यानी 50 टू 55 बिलियन डॉलर 2021 के अंदर देखने को मिलता है। अलग अलग कंट्री में ऑब्जर्व किया गया। पाकिस्तान से शुरुआत करेगी 2015 में चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग गए पाकिस्तान में, उस टाइम पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर थे नवाज़ शरीफ। इन्होंने belt and road initiative flagship project को एक तरीके से कंट्री के अंदर इंडिकेट किया और ये बताया गया कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर हम लोग 62 बिलियन डॉलर का एक तरीके से लो इंटरेस्ट लोन आपको प्रोवाइड करेंगे, चाहे हम प्रोवाइड करें या फिर एशियन डेवलपमेंट bank प्रोवाइड करें। और 46 बिलियन डॉलर इनिशियली एक तरीके से शुरू किया गया। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के अंदर एनर्जी, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन सिस्टम, ये बहुत सारी चीज़ें आती थी। और ग्वादर इसका एक इम्पोर्टेंट सिटी के रूप में डेवलपमेंट कर रहा था। ग्वादर अगर आप देखेंगे तो ईरान के जो चाबहार पोर्ट है उसके बहुत क्लोज आपको नज़र आता है। और ये बताया गया कि हम पाकिस्तान की सिंगापुर बना देंगे इस सिटी को, लेकिन ये पोर्ट जो है इतनी डेवलप नहीं हो पाई, क्योंकि आज भी अगर आप देखेंगे बहुत ज़्यादा इसमें एक्टिविटी नहीं देखने को मिलती, एक्सेप्ट कुछ अफ़गानिस्तान में जाती है ट्रेड करते हैं। और अफ़गानिस्तान में क्या ट्रेड करेंगे ये लोग, है ना, आ, क्योंकि अफ़गानिस्तान तो खुद ही ट्रेड करने की सिचुएशन में नहीं है। इनके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि भाई सिटी की एक तरीके से हम लोग जीडीपी को बढ़ा देंगे, ये सारी चीज़ें बताई कि हवा में तीर मारने वाली। लेकिन ग्वादर के अंदर बड़ी संख्या में जो बलूच नेशनलिस्ट है वो विरोध करते हैं। उनका ये मानना है कि भाई पहली बात तो चाइना के प्रोजेक्ट से उनकी जो फिशिंग अपॉर्चुनिटीज़ है वो कहीं ना कहीं लोकल्स की डिस्टर्ब कर दी है। दूसरा, आ, कई बार अटैक हमने देखने को मिला चाइनीज़ नेशनल पर, तो पाकिस्तान को आर्मी अपनी लगानी पड़ती है, इतनी ज़्यादा ख़राब सिचुएशन क्रिएट होती है। दूसरे प्रोजेक्ट भी है, जैसे रेल प्रोजेक्ट है, एनर्जी प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट है जिन पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। इवन पाकिस्तान के जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे इमरान खान, उन्होंने कहा कि भाई चाइना हमसे ज़्यादा बिजली के पैसे ले रहा है, और चाइना की जो कंपनी उन्होंने ये कहा कि अगर पैसे नहीं दिए तो हम एक दिन में आपकी लाइट काट के रख देंगे। तो ये भी चीज़ें होती है, जब आप किसी कंट्री पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेबल हो जाते हैं तब क्या होगा, कभी भी आपकी लाइट को कट किया जा सकता है और आप कुछ कर भी नहीं सकते क्योंकि आपके पास लोन इतना है। पाकिस्तान के पास सऊदी अरेबिया और चाइना, इन दोनों कंट्री से जो लोन है ये आज उनको बहुत अच्छा लग रहा है, उनके वेल वेदर फ्रेंड नज़र आते हैं। बट जब भी फॉर एग्जांपल सऊदी अरेबिया का जो लोन है वो कभी भी उनसे मांग सकता है वापस, और सेम चीज़ें जो है चाइना इवन थ्रेट करता है। जैसे श्रीलंका में देखा होगा, श्रीलंका ने बार बार बोला कि हमें और ज़्यादा पैसा चाहिए, तो चाइना ने हाथ खड़े कर लिया, यानी चाइना डेट ट्रैप करके कंट्री को वापस विड्रॉ कर लेता है। श्रीलंका में 2013 में लॉन्च किया। इसके अलावा इनकी सिचुएशन इस तरीके से पहुंच गई कि भाई फ़िलहाल एक तरीके से श्रीलंका इकोनॉमिक डेट के अंदर है, और जब इनके पास पैसा नहीं होता तो हम्बनटोटा पोर्ट इस तरह के प्रोजेक्ट को इनको सेल करना पड़ता है या फिर लीज पर देना पड़ता है। तो ये एक तरीके से प्रॉब्लम है। सेम चीज़ें अफ़गानिस्तान में, खैर इनका बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है, लेकिन आने वाले टाइम में अफ़गानिस्तान को भी ये आ, कोशिश है कि पाकिस्तान और इसके थ्रू एंड इंक्लूड करें। मालदीव्स के अंदर भी, मालदीव्स के अंदर बेसिकली दो गवर्नमेंट होती है। एक होती है बेसिकली जो प्रो चाइना है, जो अब्दुल्ला यामिन की गवर्नमेंट है, दूसरी है इब्राहिम सोली जो कि इंडिया को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है। तो इन दोनों का अपने अपने तरीके से इन्वेस्टमेंट घटता बढ़ता रहता है। बांग्लादेश के अंदर भी इन्वेस्टमेंट है, और हालांकि बांग्लादेश कोशिश करता रहता है कि इंडिया और चाइना के बीच में एक बैलेंस क्रिएट किया जाए, ऐसा ना हो कि दोनों नाराज़ हो जाए। सेम चीज़ें मालदीव कोशिश करता है, लेकिन मालदीव में अब्दुल्ला यामिन की जो गवर्नमेंट है बहुत ज़्यादा एंटी इंडिया है। आपने कई बार आपने देखा होगा आ, इंडिया आउट कैंपेन करके, ये बेसिकली प्रो चाइना है, उनका एक वर्जन आपको नज़र आएगा।
इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर 12 पर, जो कि न्यूज़ का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, जिसमें UPSC रिलेटेड ही नहीं बल्कि जितने भी एग्जामिनेशन हैं उन सब के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इम्पोर्टेंट न्यूज़ है। सबसे पहले बात करेंगे राइस प्रोडक्शन को लेकर। देश के अंदर पैडी या धान की जो खेती है उसको इंक्रीज़ करने को लेकर सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है कि राज्य सरकारों को कि धान की फसल जो है उसकी शोविंग का मतलब होता है बिजाई, उसको इंक्रीज़ करने की रिक्वायरमेंट है। अभी रिपोर्ट आई कि इस बार जो धान की फसल का जो बिजाई एरिया है ये 27% कम है, यानी इसके अंदर जो जितनी होना चाहिए उससे 27% कम है। और food and public distribution minister जो है पीयूष गोयल साहब, इन्होंने कहा कि इंटरनेशनल डिमांड जो है राइस और वीट की इंक्रीज़ हुई है और जितने भी पैडी या फिर एक तरीके से खरीफ सीज़न के अंदर जो इम्पोर्टेंट क्रॉप्स हैं खासकर पैडी, उसको लेकर इंक्रीज़ करने की रिक्वायरमेंट है। इनके अलावा अलग-अलग स्टेट्स के साथ कंसल्टेशन किया गया, एक तरीके से वीट और राइस को लेकर कंसल्टेशन किया गया, फोर्टिफाइड राइस को लेकर भी डिस्कशन किया गया। फोर्टिफाइड का मतलब होता है जब आ, हम देखते हैं कि माल न्यूट्रिशन जैसी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए राइस के अंदर एक तरीके से कुछ आ, ऐसे मिनरल्स इंक्लूड किए जाते हैं जो बेनिफिशियल होते हैं। इनके अलावा यहाँ पर कुछ पेमेंट का इश्यूज़ है कि बहुत सारे स्टेट जैसे बिहार, पंजाब और उत्तर प्रदेश, इनकी पेमेंट डिले है। कुछ स्टेट को क्रिटिसाइज़ किया गया, तेलंगाना, वेस्ट बंगाल, राजस्थान, कि भाई आपने अपने रिप्रेजेंटेटिव नहीं भेजे। इनके अलावा नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के को इम्प्लीमेंट करने में उड़ीसा ने पहला स्थान हासिल किया, उत्तर प्रदेश ने सेकंड, आंध्र प्रदेश ने थर्ड। इसी तरीके से स्पेशल कैटेगरी स्टेटस के अंदर त्रिपुरा पहला, हिमाचल प्रदेश सेकंड, सिक्किम जो है थर्ड, इन्होंने पोजीशन हासिल करी। ये बेसिकली किसी भी एक तरीके से स्टेट को हेल्थी कंपटीशन के लिए चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा आने वाले टाइम में माल न्यूट्रिशन हो या digitisation, Aadhaar seeding, E P O S installation, इन एरियाज़ के अंदर भी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट मिलकर काम करें, इसको लेकर भी एफर्ट्स आने वाले टाइम में किए जाएंगे। ये इंडिकेशन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इसके ठीक राइट हैंड साइड में यहाँ पर बात की जा रही है कि सेंटर ने डिसेबल्ड को लेकर जो पॉलिसीज़ है उसके पर्सपेक्टिव में और ज़्यादा कैसे हम लोग इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, उसको लेकर अपना जो टाइम पीरियड है या जो पब्लिक ओपिनियन मांगे गए थे उसको इंक्रीज़ किया गया। Department of empowerment of person with disability, इन्होंने एक्सटेंड कर दिया पब्लिक को कि जो ड्राफ्ट नेशनल पॉलिसी होगी पर्सन विद डिसेबिलिटी, इसके मामले में आप अपना ओपिनियन दे सकते हैं 9 जुलाई से 15 जुलाई तक। इसके अंदर बहुत सारे एरियाज हैं, जैसे कोई भी व्यक्ति अगर डिसेबल होता है, चाहे वो ट्रेडिशनल रीजन से हो या दूसरे रीजन से हो, माल न्यूट्रिशन हो, मेडिकल नेग्लिजेंस हो, इस तरह के जो एरियाज़ है उन एरियाज़ के अंदर भी काम किया जाए, ये इंश्योर किया जाए। इनके अलावा ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर को एक्सेसिबल बनाया जाए, सभी व्यक्ति उसको एक्सेस कर पाएँ, और इसी तरीके से साइन लैंग्वेज ट्रांसलेशन को भी और ज़्यादा ईजी बनाया जाए ताकि जितने भी डिसेबल्ड पर्सन है वो एक तरीके से अपने कम्युनिकेशन स्किल को या कम्युनिकेशन को और ज़्यादा इंक्रीज़ कर पाए। इसके ठीक नीचे इंडियन नेवी के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट एक जानकारी है और क्योंकि भारत का इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर ये आपको नज़र आएगा विक्रांत, ये कोचिन पोर्ट पर है, विक्रांत इंडियन एयरक्राफ्ट कैरियर 2022 में लॉन्च किया जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, UPSC भी पूछ सकती है और दूसरे एग्जामिनेशन भी पूछ सकती है। अगस्त के अंदर ये लॉन्च होना लगभग तय है और इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट के थ्रू नेवी अब चाहती है कि या तो फ्रांस से या यूएस से नए फाइटर जेट्स को प्रोक्योरमेंट किया जाए और इसको लेकर भी कंसल्टेशन जो है वो जारी है। तो ये जो एयरक्राफ्ट है विक्रांत, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए और विक्रांत को कंस्ट्रक्ट किया गया है कोची शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा। किसी भी एयरक्राफ्ट नेवी के अंदर एयरक्राफ्ट कैरियर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है और कई एयरक्राफ्ट कैरियर अगर आप देखेंगे ये बहुत ज़्यादा इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। मतलब एक अगर एयरक्राफ्ट कैरियर को प्रिपेयर करना है प्रॉपरली तो मे बी एक लाख करोड़ रुपए तक की इसमें खर्चा करना पड़ेगा, यानी बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट होती है किसी भी एयरक्राफ्ट कैरियर को लेकर। तो इंडियन नेवी के अपग्रेडेशन के परस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक छोटी सी न्यूज़, उसके बाद जो मेन न्यूज़ है वो हम डिस्कस करेंगे। एक इंडियन एयरफोर्स की हिस्ट्री में एक तरीके से हिस्ट्री क्रिएट करी है। फादर डॉटर डियो ने एक तरीके से सेम फ्लाइट को फ्लाई किया है। इनके नाम है एयर कमांडर संजय शर्मा और फ्लाइंग ऑफिसर अनन्या शर्मा। इन्होंने रेयर फीट में एक तरीके से बोल सकते हैं कि ये एक हिस्टोरिकल सी चीज़ें हैं, ये इसके बारे में जानकारी दी गई। और Hawk 132 एडवांस जेट ट्रेनिंग इन्होंने एक तरीके से एयरफोर्स स्टेशन बिदर के अंदर ये फ्लाइट को एक तरीके से उड़ाया है या फिर एयरक्राफ्ट को या इंडियन एयरफोर्स का जो एयरक्राफ्ट है उसको फ्लाई किया, इसके बारे में जानकारी दी गई है। इसके ठीक लेफ्ट हैंड साइड में जो इस पेज की सबसे इम्पोर्टेंट न्यूज़ है उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पर बात की जा रही है कि भारत के प्राइम मिनिस्टर और चाइना के प्रेसिडेंट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट, इनकी दो इम्पोर्टेंट मीटिंग होने वाली है। एक जी ट्वेंटी के अंदर होगी और दूसरी उससे पहले शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में उज़्बेकिस्तान के अंदर ये मीटिंग होने वाली है। आ, ये न्यूज़ हम डिस्कस करेंगे। उससे ठीक पहले हम लोगों को उज़्बेकिस्तान का मैप देखना है और ऑब्जर्व करना उज़्बेकिस्तान को। अगर आप देखेंगे तुर्कमेनिस्तान के ठीक ऊपर में उज़्बेकिस्तान है, इसके ठीक ऊपर कजाकिस्तान है। उज़्बेकिस्तान और कजाकिस्तान के बीच में ये वाला जो एरिया आप देख रहे हैं ये है अरल सी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। ताजिकिस्तान से अपनी बाउंड्री शेयर करते हैं, किर्गिस्तान से अपनी बाउंड्री शेयर करते हैं, राइट। इसके अलावा यहाँ पर ये वाली जो बेल्ट है, ये एरिया है, ये है अफ़गानिस्तान से अपनी बाउंड्री शेयर करता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। हाँ हाँ, कैस्पियन सी से अपनी बाउंड्री शेयर नहीं करता है, ये ध्यान रखना है। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर साहब एस जयशंकर साहब जाएंगे बाली के अंदर, इंडोनेशिया के अंदर जी ट्वेंटी की फॉरेन मिनिस्ट्री की समिट होने वाली है। जी ट्वेंटी के बारे में बता दूं, जी ट्वेंटी की 2022 की समिट इंडोनेशिया में होगी, 2021 की समिट इन, जो है वो एक तरीके से इटली में हुई थी, 2023 की इंडिया में होगी, 2024 की होगी ब्राज़ील के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर उससे पहले भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जाएंगे, चाइना के वांग यी जो कि फॉरेन मिनिस्टर वो भी आएंगे, यूएस के state secretary of state Antony Blinken भी आएंगे और Russian foreign minister Sergei Lavrov. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रशिया यूक्रेन के वॉर के बाद ये विजिट अपने आप में विशेष महत्व रखती है। इनके अलावा अगर आप देखेंगे कई सारे यहाँ पर इनिशिएटिव चलेंगे। इंडोनेशिया में नवंबर 2022 के अंदर ये मीटिंग होने वाली है। इसके ठीक पहले सितंबर में उज़्बेकिस्तान में भारत के प्राइम मिनिस्टर चाइना के प्रेसिडेंट आमने सामने होंगे और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में अप्रैल 2020 में जो इशू हुआ उसके बाद ये पहली बार एक तरीके से one to one face to face meeting होने वाली है। इसके बाद पाकिस्तान के जो नए नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं शहबाज शरीफ, ये भी इसके अंदर अटेंड करेंगे क्योंकि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में टोटल एट कंट्री आती है, इंडिया, पाकिस्तान, चाइना और रशिया, और चार सेंट्रल एशियन कंट्री आती है जिसमें अगर हम बात करें तो तुर्कमेनिस्तान नहीं आएगी, बाकी कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और किर्गिस्तान, ये टोटल चार कंट्री सेंट्रल एशिया की आपको आए देखने को मिलेगी। इवन डिबेट है कि ईरान भी नवी कंट्री हो सकती है, नाइन्थ कंट्री हो सकती है, राइट। 2023 भारत के लिए विशेष महत्व रखता है क्योंकि हम लोग शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन और जी ट्वेंटी दोनों की मीटिंग को होल्ड करेंगे। इसके अलावा अलग अलग जो मीटिंग्स है जिसमें एन एस ए लेवल की और ये सारी चीज़ें भी डिस्कशन की गई। इसके अलावा भारत के प्राइम मिनिस्टर और चाइना के प्रेसिडेंट इनके बीच में वर्चुअल समिट तो हुई है, लेकिन कोई फिजिकल ऐसी समिट आपको देखने को नहीं मिलेगी या ऑन पर्सन या इन पर्सन प्रेजेंटेशन आपको नज़र नहीं आएगा, क्योंकि चाइना के जो प्रेसिडेंट है जब से कोविड नाइन्टीन आया दो हज़ार बीस से वो एक तरीके से चाइना छोड़कर कहीं भी नहीं गए हैं। तो ये अपने आप में एक रेयर विजिट भी होगी और काफ़ी इंपॉर्टेंट है चाइना के प्रेसिडेंट की दोनों मीटिंग। इसके बाद बात करेंगे अगर आप इसमें देखते हैं पेज नंबर थर्टीन में जो वर्ल्ड अफेयर है, तो इसमें दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। पहला, फिलीपींस और चाइना के बीच में जो डिस्प्यूट है उनके बीच में चाइना सॉरी चाइना के फॉरेन मिनिस्टर जो हैं वो फिलीपींस के अंदर जाएंगे। फिलीपींस में नए नए प्रेसिडेंट बने हैं फर्डिनेंड मार्कोस करके, फर्डिनेंड मार्कोस जूनियर, और डेफिनेटली साउथ चाइना सी एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है और इसके अलावा इसमें बहुत सारे आइलैंड्स को लेकर जो चाइना क्लेम करता है। फिलीपींस ये मानता है कि ये इंडियन सॉरी एक तरीके से उनके आइलैंड्स हैं। और साउथ चाइना सी में अगर आप डिस्प्यूटेड को देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे तो कई सारे फैक्टर्स इसके अंदर है, क्योंकि ये ट्रेड रूट का बहुत हिस्टोरिकल पार्ट है, यानी दुनिया का बड़ा हिस्सा जो ट्रेड का यहाँ से होकर के जाता है। चाइना क्लेम करता है कि भाई ये तो हमारा है सारा का सारा, और एक आर्टिफिशियल नाइन डैश लाइन करके बोला जाता है कि भाई ये हमारी टेरिटरी के अंदर आता है। ये दो आइलैंड कई बार न्यूज़ में रहते हैं, पार्सल आइलैंड और स्पार्टली आइलैंड। और कई बार क्या करता है चाइना, एक आर्टिफिशियल आइलैंड बनाता है, अपने शिप खड़े करता है और फिलीपींस की सोवरेनिटी को डायरेक्ट चैलेंज आपको करता हुआ नजर आएगा। अगर मान लेते हैं नाइन डैश लाइन को इंटरनेशनली मान लेते हैं तो इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा कि जो भी शिप यहाँ से गुजरेगी, क्योंकि ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में आ जाएगा, और अगर गुजरेगी तो इसका मतलब होगा कि भाई उनसे परमिशन लेनी पड़ेगी। तो उन्होंने कहा कि हमारे चाइना के साथ जो रिलेशन है उसमें कई सारे पैरामीटर है, ये जो डिस्प्यूट है वो केवल एक पैरामीटर है। इसके ठीक नीचे एक न्यूज़ है कि यूक्रेन की एक वुमेन मैथमेटिशियन ने फील्ड मेडल जीता है। फील्ड मेडल को माना जाता है कि मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स के पर्सपेक्टिव से ये नोबेल प्राइज़ है मैथमेटिक्स का, और इंटरनेशनल मैथमेटिकल यूनियन ने इनको ये अवार्ड जो है प्रोवाइड किया है। इनके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि जब यूक्रेन और रशिया के बीच में कन्फ्लिक्ट चल रहा है उस दौरान ये मेडल का होना अपने आप में विशेष महत्व रखता है। इसके बाद पेज नंबर 14 या बिजनेस सेक्शन या इकोनॉमी का जो सेक्शन है, यहाँ पर आप देखेंगे इंडियन करेंसी की जो वैल्यू है वो लगातार कम हो रही है 79.33, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि ट्रेड डेफिसिट जो है इसकी वजह से इंक्रीज होगा, और जैसे ट्रेड डेफिसिट बढ़ेगा तो डेफिनेट सी बात है करंट अकाउंट डेफिसिट भी बढ़ने वाला है। इनके अलावा यहाँ पर अगर बात करते हैं तो एक वर्ड मेंशन किया गया, मैं पूरे सिनेरियो पे नहीं जा रहा हूँ, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो, इन्वेस्टमेंट फ्लो हो, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर हो। लास्ट में यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि एक एक्सपेक्टेशन रखा गया कि डॉलर की जो वैल्यू है 82 हो सकती है क्वार्टर थ्री में 2022 में और क्वार्टर फोर में 81 के आसपास, लेकिन इसमें एक इशू हो सकता है, RBI अगर इंटरवेंशन कर दे कि यूएस डॉलर वो सेल कर दे इंटरवेंशन के लिए, तब इंटरनेशनल सॉरी इंडियन रुपी की जो वैल्यू है वो कहीं ना कहीं कम हो सकता है, डेप्रिसिएशन जो वो कम हो सकता है। यहाँ पर ये जो तीन वर्ड दिए गए, तीन स्टेटमेंट दिए गए, हालांकि ये बहुत ईजी सा क्वेश्चन था, लेकिन UPSC ने 2022 में इकोनॉमी के अप्रोक्सीमेटली 20 सवाल पूछे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट था। यहाँ पर ये बताया गया था कि इंडियन इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव में तीन स्टेटमेंट दी गई है, आपको ये ऑब्जर्व करना कि ये सही है कि गलत है। पहली स्टेटमेंट बोलती है कि देश के अंदर जब इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हाई होती है तो RBI गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को सेल कर सकता है। ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि अगर RBI एक तरीके से गवर्नमेंट सिक्योरिटी को सेल करेगा तो इससे इन्फ्लेशन और ज़्यादा बढ़ेगी, क्योंकि मार्केट के अंदर लिक्विडिटी बढ़ जाएगी। पहली स्टेटमेंट गलत होने के बाद अगर आप देखेंगे ऑप्शन ए, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी कट जाएगा, ऑप्शन बी ऑटोमेटिकली निकल जाएगा। सेकंड हमने अभी पढ़ा कि आरबीआई करेंसी की वैल्यू को डेप्रिसिएशन से रोकने के लिए मार्केट के अंदर डॉलर को सेल कर सकता है, बिल्कुल सही है। और जब भी यूएसए और यूरोपियन यूनियन में एक तरीके से इंटरेस्ट रेट कम होते हैं तो आरबीआई डॉलर को बाई कर सकता है, ये दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो सेकंड थर्ड जो है राइट हो जाएगा। आप लोगों के लिए एक मैप बेस्ड क्वेश्चन है। हमने जब उज्बेकिस्तान पढ़ा तो उसके ठीक कैस्पियन सी बहुत इंपॉर्टेंट एक सी था, तो आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि कैस्पियन सी से कौन-कौन सी कंट्री अपनी बाउंड्री शेयर करती है। ये आप लोगों के लिए लास्ट क्वेश्चन है। फिलहाल द हिंदू न्यूज़ एनालिसिस में इतना ही। धन्यवाद, जय हिंद।